Hey everyone, this is Nishu and welcome back to my channel Nishu beauty hacks. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करने वाली हूँ इस Mini sewing machine के। तो आप इसके आउटर पैकेजिंग को देख सकते हैं कि यह इस टाइप का कार्टून बॉक्स में आया हुआ है एंड ये काफ़ी लाइट वेट है। अब हम इसके इनर पैकेजिंग को देख लेते हैं कि इसमें हमें क्या क्या मिलता है। तो कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा जब आप इसको ओपन करोगे। एंड हम इसमें देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या है। सबसे पहले तो छोटू सा सिलाई मशीन है जो काफ़ी लाइट वेट है। इसका वेट ऑलमोस्ट 300 से साढ़े तीन सौ ग्राम्स होंगे। It's looks like a toy, you can see. इसमें हमें कुछ बॉबिन्स मिल जाते हैं, वन टू थ्री फोर इसमें हमें बॉबिन्स मिल जाते हैं। एंड इसमें एक पहले से धागा रिफिल किया हुआ है, दो में इसमें दो बॉबिन्स में इसमें धागा रिफिल किया हुआ है, एक वाइट एंड एक ब्लैक। साथ ही एक इसमें हमें टूल मिल जाता है जिससे आप सुई में धागा आसानी से पिरो सकते हो। साथ ही हमें इसमें एक एक्स्ट्रा सुई मिल जाता है। इस मशीन में पहले से एक सुई दिया हुआ है एंड एक और एक्स्ट्रा सुई मिल जाता है। यह मशीन हमें रेडी टू यूज आती है। इसमें जो कपड़ा है यह भी पहले से ही लगा हुआ है। नेक्स्ट हमें इसमें एक पावर एडेप्टर मिल जाता है जिससे आप इलेक्ट्रिक पीस मशीन का यूज कर सकते हो। एंड एक हमें यह जो है फुट पैडल मिल जाता है, इससे आप अपने पैरों की सहायता से भी इस मशीन का यूज कर सकते हो। नेक्स्ट हमें यह गाइडेंस बुक मिल जाता है जिससे मशीन के सारे पार्ट्स के इंफॉर्मेशन दिए हुए हैं। साथ ही आप मशीन को कैसे यूज़ कर सकते हो सब कुछ इसमें दिया हुआ है। नेक्स्ट हमें इसमें कफ स्लॉट मिल जाता है जिससे आपको सिलाई करने में काफ़ी हेल्प मिलती है। इसके पीछे कुछ इसमें ऐसे लेग दिया हुआ रहता है जिससे यह नहीं गिरता है एंड बहुत ही मजबूती से यह खड़ा रहता है मशीन के साथ। तो आप इसको इस तरीके से सेट कर सकते हो। इसे जो है हमारे कपड़े सिलने में काफ़ी हेल्प मिल जाता है, आप बड़ा भी कपड़े इसे सिल सकते हो। एंड इसमें इसी टाइप का एक बॉक्स दिया हुआ है, इसमें आप कुछ बॉबिन सुई वगैरह चाहो तो इसमें आप रख सकते हो। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हमें इस मशीन का यूज कैसे करना है। तो पहले मैं इस कप स्लॉट को हटा देती हूँ ताकि मुझे आप लोगों को बताने में ईजी हो। अभी हम देख लेते हैं कि हमें सुई में धागा कैसे पिरोना है। तो हमें सबसे पहले इस बॉबिन में धागा लगाना होगा। तो यहाँ पे पहले से धागा लगा हुआ है, अगर आप गिट्टी लगाना चाहते हो धागे की तो इसमें ऐसे निकल जाता है एंड आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो मैं अभी यहाँ पे बॉबिन से लगा रही हूँ। तो आप देख सकते हो कि ऐसे यह निकल जाता है ना, इसमें यह स्प्रिंग लगा होता है। तो आप जिस कलर का कपड़ा सिल रहे हो आप उस कलर का धागा बॉबिन में लगाकर यूज कर सकते हो। तो अभी मैं वाइट कलर का ही धागा से बता रही हूँ। नेक्स्ट आपको इस होल से हमारे धागे को क्रॉस करना होता है। तो मैं निकाल ले रही हूँ इस होल से। थर्ड हमें यहाँ पे जो यह दिया हुआ है इससे नीचे से धागा फंसाना है। फोर्थ आप देखो यहाँ पे एक होल दिया हुआ है, फिफ्थ इस मशीन के ऊपर में जस्ट दिया हुआ है, हम यहाँ से धागा निकालेंगे। अभी हम इस होल से धागे को बाहर निकालना है। यहाँ से थोड़ा सा आप देखो ठीक से। इसके बाद जस्ट सुई के ऊपर में एक होल दिया हुआ है, यहाँ से आपको धागा निकालना है। अब फाइनली हम सुई में धागा को लगाएंगे, तो इसके लिए मैंने इस टूल का यूज किया है। इसे काफ़ी आसानी से सुई में धागा लग जाता है।
धागा लगाने के बाद हमें इस मशीन का यूज करना है। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे दो सॉकेट्स दिए हुए हैं, एक है हमारा पावर एडेप्टर का एंड एक है हमारा फुट पेडल का। तो मैं यहाँ पे power adapter and foot pedal दोनों को लगा ले रही हूँ। इस मशीन में नीचे वाले बॉबिन्स यहाँ पे दिए होते हैं, तो हम यहाँ पे भी बॉबिन्स एक लगा देंगे। एक्चुअली इस मशीन में यह बॉबिन्स लगा ही हुआ आता है। अब हमें नीचे वाले बॉबिन्स के धागे को बाहर निकालने के लिए इस व्हील का यूज करना पड़ेगा। तो आप एक बात को याद रखना कि इस व्हील को आपको हमेशा अपने तरफ घुमाना है। तो अभी मैं इसको अपने तरफ घुमाकर इस धागे को बाहर निकाल ले रही हूँ। तो धागा हमारा बाहर आ चुका है। अब हम इसका फंक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो यह यहाँ पे तीन बटन्स दिए हुए हैं। जो सबसे नीचे वाला बटन है उसका काम है स्पीड कंट्रोल करने का। जब हम फुट पेडल का यूज करते हैं तब हम इस बटन का यूज कर सकते हैं। अभी मैंने नीचे वाले बटन को ऑन नहीं किया है तो स्पीड अभी फास्ट एंड इसको प्रेस करने के बाद स्पीड हमारा स्लो हो जाएगा। यहाँ पे जो यह बीच वाला बटन दिया हुआ है उससे आप बिना फुट पेडल का भी सिलाई कर सकते हो।
आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत अच्छा सिलाई आया हुआ है।
एंड सबसे जो ऊपर वाला बटन है इससे लाइट जलता है, जैसे कि आप अगर रात में सिलाई कर रहे हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब मैं इस कपड़े को बाहर निकाल कर कट कर लूँगी।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे काटने का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप ऐसे यहाँ पे लाकर काट सकते हो और बहुत ही इजीली यह कट जाता है।
एंड बॉबिन्स में धागा रिफिल करने के लिए यह जो व्हील है इसके अंदर एक पोल मिल जाएगा, आप इसको हल्का सा घुमाओगे तो यह बाहर निकल जाता है। हमें बॉबिन्स में थोड़ा सा धागा अपने हाथ से ही लपेट लेना है, फिर इस पोल में जो है हमारे बॉबिन्स को लगा देना है। इसके बाद आप बीच वाले बटन या फिर फुट पेडल से इस मशीन को आप चला लो। इस तरीके से आप बॉबिन्स में धागा रिफिल कर सकते हो, यह काफ़ी इजीली रिफिल हो जाता है।
तो गाइस यह था मेरा आज के इस Mini sewing machine का रिव्यू। अगर आपको कुछ छोटा मोटा कपड़ा सिलना है, जैसे कि कुछ मतलब ऐसे ही कपड़े फट फट जाते हैं, अगर आपको उसको अगर आप उसके रिपेयर के लिए आपको लेना है तो यह काफ़ी अच्छा है। बट आप चाहो कि हाँ इसे मैं सूट सिल लूँ, सलवार सिल लूँ, तो नहीं, उसके लिए काफ़ी छोटा पड़ जाएगा, आप इसको नहीं सिल पाओगे। तो आपको यह लेना है कि नहीं, टोटली डिपेंड। यह था मेरा आज का वीडियो। I hope आप लोगों को पसंद जरूर आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो कर देना मेरे वीडियो को लाइक एंड मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।